सुबह के नाश्ते में अगर कुछ ना सूझे तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर लेना। यकीन मानिए इतनी पसंद आएगी कि पूरा परिवार आपकी इस रेसिपी का दीवाना होने वाला है। खास बात ये है कि इसमें ना आपको बिना तेल मतलब ऑयल की ज़रूरत नहीं है और ये बनके तैयार हो जाती है। तो भाई वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आती रहती हूँ। अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप से नाप करके दो कप ले ली है सूजी, चूँकि मैं पूरी फैमिली के लिए नाश्ता बनाने वाली हूँ, मेरी पूरी फैमिली को बहुत अच्छा लगता है तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बनाऊँगी। अब दो कप हमने दही सॉरी सूजी ली है ना, तो इस हिसाब से हम दो चम्मच डालेंगे इसमें खट्टा दही। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा खट्टा दही का इस्तेमाल किया है, अगर खट्टा दही नहीं है तो थोड़ा सा आप ज़्यादा डालिएगा, तीन चम्मच के करीब। अब इसमें हम पानी डाल करके दही को अच्छे से सूजी में मिक्स करेंगे। तो साथ ही में हम थोड़ा थोड़ा सा पानी भी डालते जाते हैं, मतलब उतना पानी डालना है कि सूजी का अच्छा एक पेस्ट बनके तैयार हो जाए। तो अक्सर होता है ना फ्रेंड्स कि रोज़ रोज़ क्या बनाए नाश्ते में समझ ही नहीं आता है, तो मॉर्निंग के लिए बहुत ही अच्छा है, एक बार में सबके लिए बन जाना है और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगता है, मैं क्या कहूँ उसकी तारीफ़ में। तो चलिए भाई यहाँ पर हमने सूजी का अच्छा सा पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। अब इसको हम रख देते हैं पाँच मिनट रेस्ट के लिए ताकि जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। और जब तक यहाँ पर मैं फ्रिज से निकाल लेती हूँ स्वीट कॉर्न। मैं आज के नाश्ते में स्वीट कॉर्न ऐड कर रही हूँ। वैसे यहाँ पर स्वीट कॉर्न कोई मतलब ज़रूरी नहीं है, आप यहाँ पर अगर मटर है, ताज़ा मटर है तो वो यूज़ कर सकते हैं, या नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़े से अच्छे लगते हैं ना नाश्ते में, खाने में अच्छे लगते हैं। तो मैंने इसको पानी डाल करके अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ पर जो सूजी है, जो हमारा पेस्ट है, पाँच मिनट रेस्ट के बाद रखने के बाद इसमें हम कुछ सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो मैं इसमें ढेर सारी सब्जियाँ डाल रही हूँ। मैंने क्या क्या लिया है यहाँ पे, टमाटर, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, साथ में अदरक, हरी मिर्च और हरा धनिया। आपके पास अगर और भी सब्जियाँ हैं जैसे गाजर हो गया, पत्ता गोभी हो गया, फूल गोभी हो गया, या जो भी सब्जी आपको पसंद है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज भी ले ली है और साथ में हम इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड करेंगे। अब जाएगा इसमें स्वाद अनुसार नमक और सभी सब्जियों को अब हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसमें हम लगाने वाले हैं एक स्पेशल तड़का। इससे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनेगा। वैसे यहाँ पर तड़का भी ऑप्शनल है, आप चाहे तो डायरेक्टली ऐसे ही बना सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा आपके पास टाइम है, सिर्फ दो मिनट लगेंगे तो तड़का ज़रूर डाल दीजिएगा। तो तड़का बनाने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं राई और एक तड़का पैन। अब इसे रखेंगे हम गैस में और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर करके देसी घी। घी से टेस्ट अच्छा आएगा और खुशबू भी बढ़िया आ जाती है नाश्ते में। घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे घी गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच राई।
और साथ ही में मैंने यहाँ पे थोड़े से करी पत्ता ले लिए हैं सूखे हुए। तो बस इनको अच्छे से हम कड़का लेंगे और तुरंत ही इसको डाल देते हैं इस सूजी वाले पेस्ट में। तो इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, खुशबू बड़ी आने लगती है, टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो बस अच्छे से तड़का को भी मिक्स कर देंगे। अब फाइनली हमारा जो पेस्ट है वो बनने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब गैस में रखते हैं हम एक कढ़ाई और इसमें लगभग एक गिलास के करीब पानी गर्म होने के लिए रख देते हैं। अब इसको हम ढक करके छोड़ देंगे दो तीन मिनट के लिए। और यहाँ पर मैंने ले लिया है इस तरह का एक बर्तन। ये एक्चुअली में ब्रेड बनाने वाला मोल्ड है। आप इसकी जगह कोई भी स्टील का कटोरा हो वो ले सकते हैं, केक का टिन हो वो ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ ऑडी इको बेक पेपर। आप यहाँ पर कोई भी बटर पेपर का यूज़ भी कर सकते हैं या डायरेक्टली इसको ऑयल से ग्रीस करके बर्तन में बना सकते हैं। कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल भी ये नाश्ता चिपकेगा नहीं, बट आसानी से डीमोल्ड हो जाता है। इसके लिए मैं यहाँ पर ऑडी इको बेक पेपर ले रही हूँ। तो इसको हमने कटिंग कर ली है बर्तन के नाप की। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ मीठा सोडा। ये कितना लेना है देखिए, हम चम्मच से नाप करके ले रहे हैं। तो ये हम ले रहे हैं एक चौथाई चम्मच। आप चाहें तो सोडा की जगह एक पैकेट इनो फ्रूट सॉल्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। साथ ही में हमने इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है। अब हम अच्छे से दोनों चीज़ों को मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद तुरंत ही इस बर्तन में हम पूरे ही पेस्ट को ट्रांसफ़र कर देंगे। थोड़ा सा हम इसको अच्छे से इवनली फैला लेते हैं और फटाफट से इस बर्तन को रखेंगे हम इस पानी के ऊपर। नीचे हमें स्टैंड वगैरह कुछ भी रखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली इसको पानी में रखेंगे। ऊपर से थोड़ा सा हम लाल मिर्च इस तरह से छिड़क देते हैं और बस इसको ढक करके हम 20 मिनट के लिए पकने देंगे। थोड़ा सा टाइम हम ज़्यादा इसलिए दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हमने बर्तन काफ़ी बड़ा लिया है और एक बार में मैं काफ़ी ज़्यादा नाश्ता बना रही हूँ। तो अगर बर्तन आप छोटा ले रहे हैं तो आप यहाँ पर लगभग 10 से 15 मिनट भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर 20 मिनट बाद जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। आप चाहे तो एक टूथपिक डाल करके चेक भी कर सकते हैं ये अच्छे से पका या नहीं। अगर बैटर गीला नहीं है अंदर तो समझ लीजिए ये पक चुका है, बट मुझे पता है कि ये 20 मिनट में बहुत ही अच्छे से पक गया है। तो बस अब हम इसको क्या करेंगे, डीमोल्ड कर लेंगे। तो पहले हम इसके किनारे थोड़े से अलग कर देते हैं चाकू से ताकि आसानी से डीमोल्ड हो जाए। अब हम इसको पलट लेते हैं एक प्लेट में और ये लीजिए कितने अच्छे से ये डीमोल्ड हो चुका है। और लीजिए बनके तैयार हो गया हमारा बिना तेल का सुपर डुपर हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। यकीन मानिए इतना अच्छा लगता है खाने में कि आप सुबह के नाश्ते में बना लीजिए या शाम को जब भूख लगती है तब भी आप बना सकते हैं। आप इसका टेक्सचर देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनके तैयार हुआ है। यहाँ पर मेरी तन्वी रानी भी बगल में इंतज़ार कर रही हैं क्योंकि उनका ये फेवरेट नाश्ता है। उसको इडली हो गई या इस तरह के नाश्ते बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं। तो देख सकते हैं मैं आपको इसको कट करके भी दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा एकदम जालीदार और सॉफ्ट टेक्सचर आया है।
तो अब इसको हम मन मुताबिक पीसेस में कट कर लेंगे। और यहाँ पर मैं आपको फिर से याद करा दूँ, अगर आपको मेरे आज की नाश्ता की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अपना एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने नाश्ता को कट कर लिया है। इसका शेप भी काफ़ी डिफरेंट आया है। जैसे हम लोग केक बनाते हैं ना, ब्रिटानिया वाले या वो इस तरह के केक बनाते हैं, बिल्कुल वैसे शेप आया है। मतलब किसी को आप सर्व भी करेंगे ना तो एक बड़ी ही अच्छी फीलिंग आने वाली है। कुछ डिफरेंट है, देखने में भी डिफरेंट है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। बिना तेल मसालों के हमने इसको बनाया है। तो एक बार ट्राई करना तो बिल्कुल इसको बनता ही बनता है। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। अब मैं आपको ना इसको तोड़ करके भी दिखाती हूँ। इसका टेक्सचर की देखिए कितना मतलब जालीदार बनाया है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल अंदर पकता नहीं है, बहुत अच्छी सी पक जाता है। और इसमें जो सब्जियां हैं बहुत ही अच्छा क्रंची सा फ्लेवर देती हैं। तो इस नाश्ता की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
रुकिए रुकिए रुकिए, कहाँ जा रहे हैं जनाब? आज की रेसिपी तो देखते जाइए। आप विश्वास नहीं करेंगे कि बिना तेल का इतना टेस्टी और healthy nashta भी बन सकता है। करना क्या है, एक कप पानी में नींबू निचोड़ लेना है आधा, और दो कप सूजी लेनी है। नींबू वाला पानी डाल करके इसका पेस्ट बना लेना है। फिर लेने हैं तीन से चार उबले आलू, इसमें ग्रेटेड गाजर, मटर, जो जो सब्जी डालना चाहें डाल सकते हैं। थोड़े से मसाले डाल देना है, जैसे गरम मसाला, थोड़ा पाव भाजी मसाला है ना, और हरी मिर्च डाल देंगे, अदरक डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे तो तैयार होगी बिना तेल की फिलिंग। इसकी पतली पतली सी टिक्कियाँ बना लेंगे, मतलब बहुत मोटी मत बनाना। अब जो सूजी थी ना उसमें प्याज डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे, मिर्च, हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और एक पैन में पानी रख देंगे। जो कटोरियाँ हैं उसको हमने तेल से ग्रीस कर लिया है। अब सूजी के पेस्ट में इनो डालेंगे, थोड़ा सा बैटर डाल करके इसमें टिक्कियाँ डालेंगे, तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। वापस से इसको ऊपर से भर देंगे पेस्ट को, फिर से पकाएंगे तो ये तैयार हो जाएगा बिना तेल का हेल्दी टेस्टी नाश्ता। I hope अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.